Hello friends, welcome to the class. Daily current affairs important for all the competitive exams, especially for SSC, CDS, CAPF and AFCAT. तो चलो शुरू करते हैं सत्रह NOVEMBER के CURRENT AFFAIRS। उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। और ये रहा हमारा सबसे पहला question, National Press Day is celebrated every year. तो नेशनल प्रेस डे हम कब मनाते हैं? तो ये मनाते हैं सिक्सटीन NOVEMBER को। ओके, सिक्सटीन NOVEMBER को हम मनाते हैं नेशनल प्रेस डे। ओके, अगर प्रेस डे की अगर प्रेस की बात आई है तो यहाँ पे आ जाएगा फ्रीडम ऑफ स्पीच। ठीक है, फ्रीडम ऑफ स्पीच हमारे कौन से आर्टिकल में है? तो जो आर्टिकल 19 है, आर्टिकल 19 बात करता है freedom of freedom of expression. Freedom of expression की अगर बात करेंगे तो वो इसी में आता है। ओके, तो आर्टिकल 19 के अंदर हमारे आता है फ्रीडम ऑफ स्पीच। ओके, चलते हैं NOVEMBER के सारे इंपॉर्टेंट डेज की तरफ। तो World Tsunami Awareness Day 5 NOVEMBER, Uttarakhand Foundation Day 9 NOVEMBER, World Science Day 10 NOVEMBER, 11 NOVEMBER National Education Day 15 NOVEMBER, Jharkhand Foundation Day, World Television Day 21 NOVEMBER, 19 NOVEMBER, Toilet Day, World Toilet Day और 26 NOVEMBER कॉन्स्टिट्यूशन डे और National Milk Day, National Milk Day वो भी इसी दिन मनाते हैं। तो ये थे हमारे सारे इंपॉर्टेंट डेज ऑफ NOVEMBER। अब चलते हैं question number 2। In which state the Panchayat Extension to Schedule Areas Act PESA was implemented on NOVEMBER 15? तो पैसा कहाँ एक्सटेंड हुआ है? ये हुआ है मध्य प्रदेश में। ओके, मध्य प्रदेश पे आ, Panchayat Extension to Schedule Areas Act अभी इम्प्लीमेंट होगा। ओके, तो मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की अभी बात करें तो मध्य प्रदेश में लाडली लक्ष्मी, लाडली लक्ष्मी 2.0 ये स्कीम कहाँ पे लॉन्च हुई थी? मध्य प्रदेश में, लाडली लक्ष्मी 2.0। इंदौर की बात करें, इंदौर है मध्य प्रदेश में और इंदौर में ही क्या होगा? एनआरआई डे 2023 सेलिब्रेट करेंगे। ओके, 2023 कहाँ पे सेलिब्रेट होगा? इंदौर में। आ, डिजिटल पता वाली पहली सिटी कौन सी बतेगी? डिजिटल एड्रेस वाली फर्स्ट सिटी कौन सी है? डिजिटल एड्रेस वाली फर्स्ट सिटी है इंदौर। ओके, स्वच्छता सर्वेक्षण में फर्स्ट रैंक किसकी है? वो भी इंदौर की ही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who has launched Digital Shakti 4.0 campaign? तो डिजिटल शक्ति 4.0 कैंपेन लॉन्च किया है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ने। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ने डिजिटल शक्ति 4.0 लॉन्च किया है। ओके, अब अगर बात करें तो ये कौन सी बॉडी है? ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। ओके, स्टैट्यूटरी बॉडी है ये एक। ओके, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। अगर इन सब में बात करेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी सिर्फ एक है, वो है National Commission for Backward Class. ये बनी है hundred and hundred and second Constitutional Amendment Act से। ओके, नीति आयोग की बात करें तो नीति आयोग ना एक स्टैट्यूटरी बॉडी है ना ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ओके, ये दोनों ही नहीं है। आ, ये एक एग्जीक्यूटिव रिजोल्यूशन से बनी हुई बॉडी है। ओके, और इसके चेयरमैन कौन है? सुमन बेरी। इसके चेयरमैन है आ, सुमन बेरी।
इसके सीईओ सुमन बेरी हैं और इसके सी इसके चेयरपर्सन होते हैं प्राइम मिनिस्टर, इसके चेयरपर्सन होते हैं प्राइम मिनिस्टर, इसके वाइस चेयरमैन है सुमन बेरी और इसके सीईओ हैं परमेश्वर अय्यर, इसके सीईओ हैं परमेश्वर अय्यर। ओके, तो इसके चेयरमैन कौन होते हैं? Prime minister. Question number four देख लेते हैं। Question number four, the countries which countries space agency launch the Artemis one mission? तो आर्टेमिस वन मिशन किसने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया है अमेरिका ने। ओके, नासा ने लॉन्च किया है, नासा ने लॉन्च किया है आर्टेमिस वन मिशन। इंडिया की स्पेस एजेंसी कौन सी है? इसरो। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the rank of India in recently release climate change performance index 2023? तो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स इसमें इंडिया की रैंक है eighth. Okay, climate change performance index इसमें इंडिया की रैंक कौन सी है? Eighth. Question number six, who will be honoured with the Satyajit Ray life time achievement award 2022? तो Satyajit Ray life time achievement award 2022 मिला है कार्लोस सोरा को। कार्लोस सोरा को मिला है Satyajit Ray life time achievement award. Question number seven, recently which group launch the global shield plan? Global shield plan कौन से ग्रुप ने लॉन्च किया है? तो वो लॉन्च किया है G seven. G seven group जो है उसने लॉन्च किया है। अब जी ट्वेंटी की मीटिंग कहाँ हुई थी? Twenty twenty, two thousand twenty two की इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया में इसकी मीट हुई थी। और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री की कहाँ होगी? इंडिया में। Okay, ASEAN association of South Eastern Asian nation. अब कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका ग्यारहवां मेंबर कौन सा बना है, अभी इसका ग्यारहवां मेंबर कौन बना है। Question number eight, in November 2022 who has been appointed by the central government as the full time member of NITI Aayog? तो full time member of NITI Aayog किसे बनाया गया है? यह है डॉक्टर अरविंद वीरमणि जी। डॉक्टर अरविंद वीरमणि जी को बनाया गया है full time member of NITI Aayog. Question number nine, which country has recently become the second largest producer of steel in the world? तो second largest producer of steel बना है India. Okay, second largest producer of steel world में कौन बना है? India. Question number ten, where will the Uttarakhand high court will be shifted from Nainital? तो नैनीताल से उत्तराखंड हाई कोर्ट को शिफ्ट कहाँ करेंगे? हल्द्वानी में। ओके, हल्द्वानी में बनेगा उत्तराखंड का नया high court. So that's it for today. If you do like the video, please like, share and subscribe. Press the bell icon for regular updates. Keep watching, keep supporting. Thank you.